गाउं मां विकास को लहर आउने कीत परिटरकिय छेत्र बाट हो वा आर्थिक रुप मां सम्मुन्नत भॉयर ने हो तेसेले यो दुबई पक्षबाट उड़ा नगर्र गाउं पाली कालाई सबल बनाउनों इस्तारे सर्गाले बिभिन्न योजना अगिसारे कासन कते भियोटा और निर्माण गरिये कुछ वने कते धार्मिक परिटरक उकासने रुप मां मंदिर को पुन निर्माण मां स्तारे सर्गाली प्राथामिक्दा दिये कासन इसरी स्थान ये सर्गार को सोह युग माने स्थान यली आर्थिक लाप पनी ली रहे कासन मने कते आर्थिक रूप मां सफल हुनी अपेक्छा गरिये कुछ इसरी नई पालपा को रूरू धामलाई परेट की धार्मिक केंद्र बनावने गरी भौतिक सम्रचना निर्मार भॉय कुछ पालपा पार्ट पाली के खबरदाता किरण को सलकु एक रिपोर्ट पालपा गुल्मीर स्यांगजा को स्तंग विस्तलमा पर ने नेपाल का चार धाम मद एगधाम रूरू धाम लाई परटकी धार्मिक केंद्र बनावने गरी भौतिक सम्रचना निर्मार थालीये कुछ धार्मिक परटकी ये गंतपे बनावने गुरी योजना तयार गरी लुम्मीनी प्रदैस सरकार ले पुर्वधार निर्माण थाले को हो। जोखिम बढ़ाओ दे गए पसी इसको समरचन को पहल भाय को हो। पार्क हरू इरी निर्भान गुनी योजना था। भूत अथा जलाधार बेवस्ताफन कालडेया पालपाले ब्रेहत परियोजना संचालन का लागी 24 करोड 20 लाग 60 अजार ठेक का समझोता गरेरा कारिय अगारी बढ़ाये को सा। पहलो चरण मां रेडी खोला रा कारी गण्डे की नदी साइद रिसी के सब मंदिर छेतर मां गरी 2008 से 20 मिटर लंबाय रा 7 मिटर उचाई का आर सी सी त्यवा परखाल नेर्बार गरेने वाये को सा। ये सेतर मां 66-66 थान ग्याबिन भरेरा खोला रा नदी को बाहन नियंत्रण गरीने सा। पहिलो चरण को काम निर्माण वेवसाईले 30 मैना भितर सक्ने गरी ठेका सम्झावता भायको सा। योजना संपन भायपनी पालपाग गुल्मी रा स्यांग्जा साइद धार्बिक परेटकलाई लाप पुग्रेशा। नदीरे खोला को कटा नियंत्रण गरे रा जमिन सम्रेशन गरनी बस्ती तथा धार्बिक इस्तल जगावनी रा गुरी योजना अनुशार को परोधार निर्माण गरी रेशा। उए्ट जले कोईcciones पूल को निर्ग का इसल्गी झाने गिए